इस ग्लैमरस दुनिया में जहां हर बड़े से बड़े और छोटे से छोटे अभिनेता खूबसूरत एक्ट्रेस से शादी करने का ख्वाब देखते हैं, वहीं एक चरित्र अभिनेता या कहे साइड actor ने विधवा औरत की बेटी का न सिर्फ हाथ थामा बल्कि उसके जीवन का सहारा भी बना। जी हाँ, आज हम बात करेंगे अपने जमाने के मंझे हुए कलाकार om prakash जी के बारे में कि किस तरह उन्होंने पान की दुकान पर खड़े खड़े गरीब विधवा की बेटी का हाथ थाम लिया था। वीडियो को अंत तक देखिए और कहानी का मजा लीजिए। om prakash का जन्म पार्टीशन से पहले 1919 में लाहौर में हुआ था। उस समय उनके पिता एक अमीर किसान हुआ करते थे। उनके पास बहुत सी जमीनें थी। लाहौर और जम्मू जैसी जगहों पर कई बड़े बंगले भी थे। लेकिन om prakash हमेशा से एक actor बनना चाहते थे। इसी कारण उन्हें उनकी दौलत से कोई मोह नहीं था। हमेशा वह गाँव में रामलीला जैसे कई अन्य नाटक करा करते थे। उन्होंने अपना पहला एक्ट रामलीला में ही किया था, जिसमें वह सीता बने थे। यूं तो om prakash ने अपनी फिल्मों में अधिकतर मजाकिया रोल ही किए हैं, लेकिन असल जिंदगी में वह काफी सीरियस आदमी थे। om prakash की नौकरी उन्नीस सौ सैंतीस में ऑल इंडिया रेडियो में लग गई थी, जहां उन्हें पच्चीस रुपए सैलरी मिलती थी। ऑल इंडिया रेडियो में काम करने के दौरान उन्हें एक शाही परिवार की सिख लड़की से मोहब्बत हो गई। वो अक्सर अपने काम के बाद उस लड़की से मिलने जाया करते थे। लड़की भी om prakash से बेपनाह प्यार करती थी और दोनों शादी भी करना चाहते थे। om prakash के एक बड़े भाई भी थे जिनकी उम्र गुजर रही थी, लेकिन शादी अभी तक नहीं हुई थी। दोनों की माँ चाहती थी कि किसी भी एक लड़के की शादी हो जाए तो मरने से पहले अपनी किसी बहू का मुंह देख ले। om prakash तो उसी सिख लड़की से शादी करना चाहते थे, लेकिन लड़की के घर वालों को यह मंजूर नहीं था कि किसी और धर्म में उनकी लड़की ब्याही जाए और लड़की के घर वालों को om prakash पसंद भी नहीं थे। अपनी बायोग्राफी में om prakash ने खूब बखूबी बताया है कि किस तरह उनकी शादी हुई। वो लिखते हैं कि एक दिन मैं रेडियो में काम निपटाकर पान की दुकान पर खड़ा था। इतने में एक औरत मेरे पास आई और उन्होंने बताया कि वो विधवा है और उनकी चार बेटियां हैं, जिनमें सबसे बड़ी सोलह साल की है। वो मुझे दामाद बनाना चाहती थी और उन्होंने ये भी कहा कि एक बार उनकी बड़ी बेटी की शादी हो जाए तो बाकी बेटियों की भी शादी हो जाएगी। उन्होंने कहा कि इस बारे में वो उनकी माँ से भी बात कर चुकी है और उनकी माँ को इस बात से कोई दिक्कत नहीं है। om prakash ने आगे बताया कि उस औरत ने मेरे सामने पल्लू फैलाकर इच्छा जाहिर करी कि मैं उनकी बेटी से शादी कर लूं। इसके बाद मैं जज्बाती हो गया और फौरन शादी के लिए हाँ कह दी। om prakash ने शादी के लिए हाँ तो कह दी थी, लेकिन इस बात को बताना अभी तक उनकी प्रेमिका को बाकी था। अगले दिन om prakash ने अपनी प्रेमिका को मिलकर यह बात बताई और कहा कि हमारा जुदा हो जाना ही ठीक रहेगा, हमारी शादी नहीं हो पाएगी क्योंकि लड़की के घर वाले इसके खिलाफ थे। कुछ दिनों बाद om prakash ने विधवा औरत की बेटी प्रभा से शादी कर ली। om prakash के बड़े भाई जो शादी नहीं करना चाहते थे, उनको अपनी भाभी प्रभा की बहन पसंद आ गई और उन्होंने भी शादी कर ली। om prakash साहब बहुत ही अच्छे कलाकार थे और उन्हें बेस्ट सपोर्टिंग actor और best performance in comic role के लिए फिल्म फेयर अवार्ड भी मिल चुका है। उम्मीद है आपको ये कहानी पसंद आई होगी। ऐसे ही बॉलीवुड की पुरानी कहानियां जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।